नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर दोस्तों आज हम बात करेंगे यूपिटेट 2019 तो दोस्तों इसमें एक बड़ी अपडेट आ रही है लोग आ गई बड़ी खबर जी यहां दोस्तों किसी का नमर बढ़ेगा तो किसी का घटेगा भी किसी का दोस्तों पहले विकल्प नमर ए सही था अगर दोस्तों आप अबजेक्शन फाइल करते आपति दर्ज कराते उसके बाद उसका विकल्प अगर बी सही हो जाएगा ठीक है समझ जाए यह खाली तो दोस्तों आपको बी में प्लस वन आपको नमर तो दे दिये तो दोस्तों अगर देखे कि और इस समय के बड़ी अपडेट है कि अगर आप यूपी टेट फेल तो सिच्चक बरती से हो जाएंगे बाहर जिया दोस्तों इस समय की एक बड़ी अपडेट है जो बच्चे पेपर टू के लिए समलीज आपके लिए एक बड़ी खुसकबरी अगर आपने पेपर टू का पेपर छोड़ा तो समलीज दोस्तों आप चार अजा सिच्चक बरती से भी बाहर हो जाएंगे इससे में दोस्तों चार अजा सिच्चक बरती बहुत जल देखने को मिल सकती है तो अगर आपने पेपर टू दोस्तों पास करेंगे तो ही आप इस सिच्चक बर्ती में समलिस हो सकते हैं, देखिए काफी बच्चे ऐसे होंगे जो paper 2 दिया ही नहीं होगा, और कुछ आतरे 200 दिये होंगे, अगर आप paper 2 पास करेंगे तो दोस्तो आप 4000 सिच्चक बर्ती में पाई- नौकरी के कोई number बढ़ेगा नहीं, common number नहीं मिलेगा, जो आपके common number दिये जाते हैं, वो आपके 31 जनवरी 2020 तक, जी यां, दोस्तों, जब आपके रिवाइज डांदर की जारी होगे, तब आपको common number, free वाले number, जितने भी दोस्तों, आपको free के number दिये जाएंगे, या common हम कह सकते हैं, तो दोस्तों, वो 31 जनवरी को आपको जारी किया जागा, क्या आपको कितने number, common या free के दिये जा रहे हैं, एक बात और आपको बता दें, कि इतनी असानी से, दोस्तों, आपको free के number नहीं दिये जाते हैं, क्योंकि वहाँ पर ये भी दोस्तों discussion होता है, कि आप कैसे free के number दे सकते हैं, मतलब अगर जब तक आप proof बहुत ही पक्का नहीं देंगे, तब तक दोस्तों आपका जो objection है, दोस्तों उसको accept नहीं किया जाता है, ये बात आपको समझनी पड़ेगे, तो सब कुछ दोस्तों देखने के बाद, आपका 7 February 2020 को आपका UPTate का final result आ जाएगा, जिना दोस्तों जो आपका result आएगा 7 February 2020 को, उसमें किसी भी प्रकार का कोई संसोधन नहीं होगा, जो दोस्तों होने वाला आपका 31 जन्वरी से का आप जितने भी objection फाइल करेंगे, प्रती प्रस्न आपको 500 रुपे देना होगा, ये बात भी हमागो confirm कर दें, अगर आपको objection फाइल करने जा रहे तो आपको 500 रुपे एक प्रस्न के लिए देने पड़ेंगे, तो दोस्तों चलिए पहले बता दें आपको कौन कौन से ऐसे प्रस्न बंड़ेंगे जिस पर आपका objection फाइल हो सकते हैं, एक दोस्तों ये कोशन आपका बंड़ा कि अनुछे तीन तुछपपन का प्रस्न प्रियोप कब और कहां गवा था, दूसरा कौशन दोस्तों ये बंड़ा है कि भारत में थारू जन जाती कहा निवास करती है, देखिए हम सिर्फ वो प्रस्न बता रहे हैं जिस पर objection की बाते चल रहे हैं, तीसरा प्रस्न ये था दोस्तों मांसूनी वन पाए जाते हैं जहां वर्षा होती है, चौथा कौशन ये था दोस्तों सोतंतर रूप में भूमे में रहने वाला, जिवाड जिसमें nitrogen इस्थरी करड की छमता होती है, वा है, पाँचवा कौशन था दोस्तों आपका सुमेल करने का एक क्युशन आयता है, एक दोस्तों question था निम लिखित में से कौन सा सब्दा pulling है देखें दोस्तों ये सब जो प्रतन है अगर आप लों NCRT book से प्रूव करते हैं तब ही आपके सही नमर को accept किया जाएगा ने तो दोस्तों इतना आसान नहीं होता आप youpitate या seated किसी जिएगे किसी भी paper ने दोस्तों आपको अपनी नमर को बढ़वा पाए तो सबसे आसान के से जो नमर बढ़ते दोस्तों बता दें आपको mathematics होता है अगर math में आप उसका सही इस पश्टी करण दे देंगे तो वो नमर बहुत यासानिक साथ बढ़ा दिया जाता है लेकिन दोस्तों बात यूपिटेट और सीटेट में हो तो math में दोस्तों आपको सिर्फ उसका जो हल है उसको देना ही पड़ता है इस पश्टी करण के साथ लेकिन दोस्तों ये भी सो करना पड़ेगा आपके कौन से method से आपने solve किया क्योंकि जो आंतर पहले से दोस्तों आता है वो भी तो कहीं न कहीं से solve करके ही आता है न तो उसके पास दोस्तों बात आती जैसे बाल विकास, इच्छाट, जिकम हो गया, हिंदी हो गया, संस्क्राथ, इंगलिस हो गया और पर्रया वरण, अध्यान हो गया तो दोस्तों ये सब सब्जेट्स में आपके नमर कैसे बढ़ते हैं जब दोस्तों आप उसका प्रूव, NCRT या SCART बुक से लेकर आएंगे तो उसके नमर को बढ़ा दिया जाता है अब दोस्तों चलिए पहले हम इस पर discussion कर रहे हैं अगर आप पेपर 2 पास हैं तो आपके लिए बड़ी खुशकबरी कैसे बनती हैं ये आपको बताते हैं देखे पहले ये बात भी हम आपको confirm करें अगर आपने पेपर 2 छोड़ा है तो आपने बड़ी गलती भी कर दिये इस पार ठीक है ना पहले दोस्तों इस वीडियो को अभी आप लोग अभी तक किसी को share ना क्यों तो अपने दोस्तों के साथ WhatsApp ग्रूप में इसको share करके बता दीजेगा कि किन किन प्रत्नों पर आपके Objection File होने वाले दोस्तों ये सब प्रत्न है उसके बाद दोस्तों और वी जो लिश्ट बढ़ती जाएगे हम आपको अपडेट करते चलेंगे कि कितने और प्रत्न है नए Add होने वाले जिस पर Objection File होगा तो दोस्तों देखे अगर आप fail है यूपी टेट तो आपके पास दूसरा option है अगर आप सीटेट पास कर रखे तो आपके लिए किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होगे क्योंकि दोस्तों देखे काफी छातर ऐसे होंगे सियोर है कि Paper 2 का Paper छोड़ दी होंगे लेकिन यहापर Paper 2 का Paper काफी जरूरी होता यह बात आपको समझना पड़ेगा क्योंकि कुछ सिच्चक बढ़ती है दोस्तों ऐती आती है अगर आप Paper 2 पास नहीं है तो आप उस सिच्चक बढ़ती में पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे तो दोस्तों यूपी में जो Upcoming Vacancy है उसमें 204,000 सिच्चक बढ़ती की बात हो रही है अगर दोस्तों यह सिच्चक बढ़ती जुलाई से पहले आ जाती है इसको समझे आप लोग तो आपको जो Seated का Paper होगा Seated जुलाई में होगा Seated 2020 की दोस्तों जो बात हो रही है वो Seated जुलाई में आपका Paper होगा अगर जुलाई से पहले यह Vacancy आएगी तो अगर आपके पास U-Petit या Seated Paper 2 अगर आपने पास कर रखा तो इस सिच्चक बढ़ती में आप भाई आविदन कर पाएंगे अगर नहीं कर रखता तो सीधे तोर पर इस सिच्चक बढ़ती से फिलाला बाहर हो जाएगे तो हम आपको दोस्तों सब कुछ अपडेट करते चलेंगे कि U-Petit के बाद खीर आपको नौकरी कैसे मिलेगी देखे जो छात्रा फेल है उनको जादर निरास होनी की जदूरत नहीं है पहली बात भी है क्योंकि देखे आपकी जो बड़ी वेकंसी है उस पर आभी आने में समय लगेगा जी यहां दोस्तों जो सबसे महतपूर वेकंसी आपके लिए होगी इंपॉर्टेंट या गेम चेंजर वेकंसी वो 23,000 वेकंसी होगे आपकी पिछली दोस्तों सिच्छक बढ़ती थी 2018 में जारी हुई थी यह इसका विग्यपती आया था 8,500 जिसमें दोस्तों अभी भी 23,000 पद खा लिए तो दोस्तों अभी तक इस पर साई से मतलब सिंगल बेंच का फैतला तो आगया है कि 30,000 पद जो है उसको कटाप कम करके भरा नहीं जाएगा यह बात दोस्तों इस पच्ट है हाई कोट की तरप से मामला डबल बेंच में जाएगा लेकिन दोस्तों बहुत जल्दी इस केस का फाइनल निप्टा रख हो जाएगा तो मतलब दोस्तों यह साफ अगर आप यूपिटेट पास नहीं है जैसे मालेत अगर आप फेल हो गए हैं दोस्तों आप लोग बिर्कुल निरास मत हो यह कि आपका सब कुछ खत्म हो गया है दोस्तों सबसे बड़ी वेकंसी अब तक सिच्छक बरती में यही आएगी क्योंकि दोस्तों जो आनी थी बड़ी वेकं चात्र रहेंगे, डिलेट के रहेंगे, मतलब नाम तो एक ही है, प्लस आपके दोस्तों B8 के चात्रों को आविदन का पूरा मौका दिया जाएगा, मतलब दोस्तों BTC vs B8 सीधे मुकाबला होगा, तो यह सबसे बड़ी सी चेक बरती है, अगर आप माल लेते यूपिटेट म पास नहीं हो पाएं, तो अब यह आपके पास मौका है, जियां मौके पर आपको चोगा मारना है, अभी इसको आने में समय लगेगा, जियां दोस्तों एक साल के अंदर यह वेकेंसी देखने को मिलेगी, एक-दो महिने में नहीं आने वाली साल पर कभी आपको इंतजार करन पढ़ सकता है इस वेकेंसी के लिए लेकिन दोस्तों पूरी उमीद है कि 2020 के अंद तक ये वेकेंसी देखने को मिल सकती है तो आपके पास सबसे बढ़ी है उप्सन होगा सीटेट जुलाई 2020 सीटेट के तैयारी करिए प्राइमरी लेवल पास कर जाए जो ये वेकेंसी है ये तो मतलब बहुत अच्छी वेकेंसी दोस्तों कहा सकते इसको बीटी सीट सबको मौका मिलेगा खाली आपको मौके पर चौका मारना है तो अभी इसके लिए तैयारी में आपको जुट जाना है कि जुटना है कि कैसे आर तैयारी करें कैसे आगे का प्रोसेस होगा वो सब कु 6 मैने से ज्यादा कर समय लगेगा तो दोस्तों सिंपल सी बात है यार 6 मैने आपको पास टाइम है जिससे आप सीटेट पास करके इस चक बरती तक पहुचे सकते हैं तो तेयारी हम दोस्तों आप उलगे रही है अगर आपके नमर जाता कम हो रहे है तो फिलाल दोस्तों बता साथ यूपीटेट में कुछ बड़ी अफडेट साई थी कुछ चात्र ऐसे थे जो पहले पास हो गए थे दोस्तों जब आपको उसकी आंतर नहीं हो ता आंतर की में कुछ विकल्प बदल गया जैसे हमने पहले बोला था अगर पहले ये विकल्प आपको एक नमर दिया गया अकर दोस्तों बात में सभी बच्चों ने अबड़र लाइन पर भिल्कुल जैसे मान लेते हैं醒े एक बिल्कुल 82 नमर थे या 90 नमर थे उनके एक नमर तो कम हो गया उनके 80 हो गया और 89 हो गया तो यह बच्छ़ फेल हो गए लेकिन दोस्तों जो बच्चे बिल्कुल 189 नमर पढ़ते हैं, 182 होगे, 89 नब्बे होगे तो बस कहले एक मतलब इतना है कि जो बच्चे पास थे, वो फेल हुए, जो बच्चे फेल थे, वो पास हुए तो ऐसा भी दोस्तों देखने को हर बार मिलता है यूपीटेट में, तो बहुत ही कष्ट वाले दोस्तों वो समय होता, अगर आप माल लेते पास हो कि फेल हो जाएं, और फेल होके पास होगे तो दोस्तों सिंपल थे बाते को आप कहेंगे एक चमतकार हो गया, या जो भी आप कह सकते, अपने किस्मत को कह सकते कि हमारी किस्मत अच्छी थी, तो दोस्तों यह सब चीजे होती रहती यूपीटेट में, तो आपको हमेसा लगे रहना, अगर आप इल्पी बॉर्डर लेन पर है, तो आपको यह सोचना है कि क्या सेफ है या ने, जो बच्चे देखिए, कि अगर आपको कनफर्म करते है इस वीडियो के धारान, अगर आपके समाझ जाए दोस्तों अगर आपके 79 से लेके 80 नमर 81 है, तो दोस्तों आपको पूरी संभावना है, जी यहां दोस्तों 99 परसन स्योर है कि आप 82 तक पहुच सकते हैं, कभी-कभी दोस्तों होता है कि नहीं अगर नहीं होता है, एक जूट हो जाते हैं, अभी आप लोग सोच रहोंगा है कि यह मामला सिर्फ औब्जेक्शन फाइल करने से खतम हो जाएगा, जी ने दोस्तों देखे का यूपीटेट का इतिहास है, हर बार यूपीटेट का मामला हाई कोट तक पहुचता है, तो दो असान दोस्तों नहीं होने वाल, आपको यतना असान सोच रहे हैं, तो अभी दोस्तों पूरा गेम इज ओपन, मतलब गेम इज ओन है, गेम चल रहा है, खतम नहीं हुआ है, तो आप लोग को लगे रहना है, जो बच्चे सौख ऊपर नमर है तो ठीक है, उनके लिए तो all the best है, आगे अपनी तैयारी करना सुरू कर दीजिए, लेकिन जो बच्चे बिलकुल borderline पर है, अभी थोड़ा सा आपको यूपीटेट में ध्यान देना है, इस पेसलिए आपको 14 जन्वरी को, 14 जन्वरी को दोस्त ये पता चलेगा, कि ये आखिर PNP ने आंसर की, क्या जारी क है, उसके बाद दोस्तों, 31 जन्वरी को आपको ये पता चल जाएगा, कि आखिर आपका रिजल्ट क्या आएगा, चले दोस्तों बाखी कि अप्डेट के लिए हमारे साथ बने रही है, और कोशन की दोस्तों लिश्किया अपडेट होती चल लएगे, कि कितने प्रत्नों पर है, आपके दर्श कराएगी, फिर मिलते हैं, इस्टेकनेक्टेट, और पेपर टू वालों के लिए दोस्तों बधाईओ, बहुत जल्दी आपके लिए तीचक भरती आने वाली है, फिर मिलेंगे इस्टेकनेक्टेट,